हेलो फ्रेंड्स, तो बातचीत करते हैं अब हम लोग commercial bank के एक special function की। commercial bank का एक अपना special function है जिसका नाम है money creation, credit creation. अभी तक हम लोगों ने सुना है कि भाई नोट जो है वो प्रिंट करता है R B I, Reserve Bank of India है या सेंट्रल बैंक जो है किसी भी देश की, वो नोट प्रिंट करती है। लेकिन commercial bank भी मनी क्रिएट करती है, तो वो क्या कॉन्सेप्ट है इस बारे में बात करते हैं। अब ये कॉन्सेप्ट के बारे में बात करूं उससे पहले मैं आप लोगों से क्वेश्चन करना चाहता हूं कि जैसे हम बात करते हैं कि भाई money supply है, या जैसे कि हम बात करते हैं कि लोगों के पास जितना भी पैसा है, तो क्या वो पैसा या जो करेंसी है या या उनके पास कहीं जो जो पैसा है जिसमें डिपॉजिट भी शामिल है और करेंसी भी शामिल है, तो क्या वो कितना होगा? जितना आरबीआई ने अभी तक नोट प्रिंट किया है उतना ही होगा या उससे ज़्यादा होगा? आप मेरा क्वेश्चन एक बार और सुने कि आरबीआई ने अभी तक जितने नोट प्रिंट किए हैं, मान लो एक पर्टिकुलर टाइम पर मान लीजिए कि पंद्रह लाख करोड़ के नोट प्रिंट कर रखे हैं, तो लोगों के पास टोटल जो मनी है वो भी या वो भी मनी जो है वो भी पंद्रह लाख ही करोड़ ही होगी या उससे ज़्यादा होगी? ये आपके लिए क्वेश्चन है, एक मिनट के लिए आप सोचिए, उसके बाद मैं इस टॉपिक पर आता हूँ। आप सोच रहे होंगे इस क्वेश्चन के बारे में और आप ये सोच रहे होंगे कि जितना आरबीआई ने नोट प्रिंट किए हैं बस उतना ही लोगों के पास पैसा होगा। नहीं, उससे कई गुना ज़्यादा होगा। और वो कई गुना ज़्यादा क्यों होगा? क्योंकि commercial bank भी जो है मनी क्रिएट कर रही है, मनी जो है वो या हम कहें क्रेडिट क्रिएट कर रही है। तो आ, ये क्या कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट के बारे में बात करते हैं। देखिए, हम ये मान लेते हैं कि सारे ट्रांजैक्शन जो है बैंक से हो रहे हैं मान लो, तो या हम यदि इसको प्रैक्टिकली भी देखें तो हमें इसको इस टेबल के थ्रू समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि शुरुआत में आपने जो है बैंक में डिपॉजिट किए वन थाउजेंड, है ना, आपने नहीं, यानी कि आम पब्लिक की बात कर रहा हूँ मैं, किसी भी व्यक्ति ने एक हज़ार रुपये ऑन एवरेज पहले जमा हुए मान लो। अब एक हज़ार रुपये जब commercial bank के पास आए तो commercial bank क्या करेगी? commercial bank उसको जो है लोन के तौर पर बांट देगी। अब commercial bank जो है इसको लोन के तौर पे बांट देगी तो लोन जो है वो पूरा लोन नहीं दे सकते हैं। पूरा लोन क्यों नहीं दे सकते हैं? क्योंकि लीगल रिजर्व रिक्वायरमेंट होती है जिसको हम एल आर आर बोलते हैं कि बैंक को, commercial bank को कुछ पैसा जो है वो आरबीआई के पास रखना है और कुछ पैसा अपने पास रखना है। जो आरबीआई के पास रखना है उसको हम बोलते हैं C R R, cash reserve ratio. जो अपने खुद के पास रखना है उसको हम बोलते हैं स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो। यानी कि इसे फॉर एग्जांपल मान लो कि ये टेन परसेंट है और ये भी टेन परसेंट है। एग्जांपल के तौर पर आप मान लो कि ये दोनों टेन परसेंट, यानी कि लीगल रिजर्व रिक्वायरमेंट कितनी है, ट्वेंटी परसेंट, कि ट्वेंटी परसेंट पैसे जो है या ट्वेंटी परसेंट आप टोटल डिपॉजिट वो लोन नहीं दे सकते।
Commercial bank twenty percent का जो है लोन नहीं दे पाएगी, यानी कि दस परसेंट अपने पास रखना है और दस परसेंट जो है वो आर बी आई के पास जमा करवाना है। तो it means ये हुआ कि मान लीजिए हज़ार रुपये की डिपॉजिट आई तो आठ सौ रुपये का ही ये लोन बांट पाएंगे, राइट, और दो सौ रुपये जो है वो उन्हें रिटर्न करना पड़ेंगे, जिसको हम लीगल रिजर्व रिक्वायरमेंट के नाम से हम बोल देते हैं। अब ये जो जिसको भी आठ सौ रुपये का लोन मिला है, अब ये लोन भी दिया किसके थ्रू है? बैंक के थ्रू दिया होगा, राइट। ये जो पैसा ये भी बैंक में डिपॉजिट हुए होंगे, तो ये पैसे जो है जिसको भी लोन मिला है उस व्यक्ति ने बैंक में जमा करवाए। या हम ऐसा मान लें कि भी जैसे भी हम कभी मतलब लोन लेने भी जाते हैं तो हमें लोन डायरेक्टली हमारे हाथ में कैश नहीं देते हैं, वो बैंक में जमा करवा देते हैं। तो ये कोई सी भी एक्स वाई जेड बैंक है, पूरा बैंकिंग सिस्टम को हम पूरा एक मान रहे हैं। तो किसी भी एक एक्स वाई जेड बैंक में बैंकों में जमा हुए आठ सौ रुपये, आठ सौ रुपये इस बैंक में जमा हुए, ये आठ सौ रुपये बैंक में जमा हुए, इसका जो है बैंक लोन बांटेगी। तो क्या आठ सौ रुपये पूरे लोन बांट पाएगी? नहीं बांट पाएगी। इसमें से भी ट्वेंटी परसेंट जो है वो इनको लीगल रिजर्व रिक्वायरमेंट के लिए रखना पड़ेगा। तो इसका ट्वेंटी परसेंट कितना होगा? One sixty. Eight hundred में से वन सिक्सटी गया, बचेगा कितना? बचेगा ये आपका six forty, right. Six forty का जिसको लोन मिला वो वापस से बैंक में चले गए, बैंक में वापस चले गए तो वापस इसका ट्वेंटी परसेंट, इसका ट्वेंटी परसेंट कितना होगा? इसका ट्वेंटी परसेंट होगा sixty one twenty eight, one twenty eight जो है इसका ट्वेंटी परसेंट होगा। तो ट्वेंटी परसेंट जो है वो बैंक अपने पास रखेगी या आर बी आई के पास जमा करेगी, और अपने पास रखेगी आर बी आई के पास जमा करेगी, यानी कि बाकी का बचा हुआ पैसा जो है लोन में बांट सकती है। तो सिक्स फोर्टी में से वन ट्वेंटी एट यदि हम माइनस कर दें तो ये होगा अपना आ, ये हो गया अपना टू और ये हो गया वन, और ये देखा जाए तो सिक्स में से वन गया तो फाइव, फाइव वन टू, हाँ फाइव वन टू। तो five one two, five one two का जो है ये लोन बांटेंगे। सिक्स फोर्टी डिपॉजिट हुए थे, सिक्स फोर्टी का ट्वेंटी परसेंट रख लिया, वापस उसका लोन बांट दिया, उसका एटी परसेंट का ट्वेंटी परसेंट रख लिया। फिर वापस ये जो फाइव ट्वेल्व अपने पास आए हैं ये वापस इसका ट्वेंटी परसेंट अपने पास रखेंगे। इसका ट्वेंटी परसेंट कितना होगा? इसका ट्वेंटी परसेंट होगा fifty one, fifty one, hundred and two, और हंड्रेड एंड टू को इसमें से हम यदि माइनस कर दें तो ये बचेगा फोर हंड्रेड एंड टेन, राइट। इसी टाइप से वापस ये पैसे आएंगे, वापस ये लोन बांटेंगे, वापस कुछ अपने पास रखेंगे और इसी तरीके से चलता रहेगा। और लास्ट में जाकर के हम इसका टोटल देखेंगे, लास्ट में जाकर के हम इसका टोटल देखेंगे कि इसका टोटल आ रहा है, इसका आप यदि टोटल लगाएंगे तो इसका टोटल आएगा फाइव थाउजेंड।
और इसका यदि आप टोटल लगाएंगे तो ये आएगा फोर थाउजेंड, और इसका टोटल यदि आप लगाएंगे तो ये आएगा वन थाउजेंड, राइट। यानी कि मेरे कहने का मतलब क्या है, ये मेन मोटिव जो ये कैलकुलेशन मेजर बात नहीं है, मेजर बात ये है मेजर बात ये है कि अल्टीमेटली शुरुआत में इनिशियल डिपॉजिट कितना था, इनिशियल डिपॉजिट जो था वो था इनिशियल डिपॉजिट, इनिशियल जो डिपॉजिट था वो कितना था, one thousand, right, one thousand था, जो कि आज यदि हम टोटल डिपॉजिट को देखें तो टोटल कितना हो चुका है, टोटल हो चुका है five thousand. One thousand rupees जो जमा थे वो आज बन चुके कितने, टोटल फाइव थाउजेंड। यानी कि मान लीजिए ये वाला जो व्यक्ति है ये भी सोच रहा है कि मेरे पास मेरे अकाउंट में वन थाउजेंड जमा है, ये भी सोच रहा है कि मेरे अकाउंट में एट हंड्रेड जमा है, ये भी सोच रहा है कि मेरे अकाउंट में सिक्स फोर्टी जमा है, ये भी सोच रहा है कि मेरे अकाउंट में फाइव ट्वेल्व जमा है, और ये भी सोच रहा होगा कि मेरे अकाउंट में इतने पैसे जमा है। इस टाइप से ना ना कितने लोग हैं जो सोच रहे होंगे कि हमारे अकाउंट में इतने पैसे हैं, और रियल में उनके अकाउंट में इतने पैसे हैं। जब भी हम बात करते हैं मनी की तो मनी में सिर्फ करेंसी शामिल नहीं होती, हमें पता है कि मनी में डिमांड डिपॉजिट जो है वो भी शामिल होती है। तो इन सभी लोगों के खाते में डिमांड डिपॉजिट डिपॉजिट भी इतनी सारी है, तो यानी कि इन लोगों के पास मनी है। तो जो अल्टीमेटली जो शुरुआत में जो हज़ार रुपए का नोट था, अब आज हम देखते हैं कि हज़ार रुपए का नोट कितने बदल गया है, फाइव थाउजेंड के टोटल डिपॉजिट में बदल गया है, राइट। तो इस तरीके से commercial bank ने क्या क्रिएट की, commercial bank ने जो है मनी क्रिएट की, या commercial bank ने जो है क्रेडिट क्रिएट किया, राइट। तो ये commercial bank का एक special function है जिसमें commercial bank इनिशियल डिपॉजिट का कई गुना टोटल डिपॉजिट क्रिएट कर देती है, कई गुना टोटल डिपॉजिट क्रिएट कर देती है। और यदि इसी को हम ये सब हर बार कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, हमें हम इसको एक शॉर्टकट फार्मूले के थ्रू भी पता कर सकते हैं कि इनिशियल डिपॉजिट यदि मान लो वन थाउजेंड है और मान लो कि ये रेट ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो टोटल डिपॉजिट कितना होगा, ये हम पता कर सकते हैं। एक सिंपल फार्मूला है इसके लिए, और सिंपल उसको हम बोलेंगे money multiplier. उसको हम क्या बोलेंगे, money multiplier, के मनी कितना मल्टी कितनी बार मल्टीप्लाई हो जाती है, राइट। तो ये जो money multiplier है इसका फार्मूला ये है, money multiplier का फार्मूला ये है one upon L R R, money multiplier, ये शॉर्टकट में लिख रहा हूं मैं, is equal to one upon L R R, यानी कि मनी कितना गुना मल्टीप्लाई हो जाएगी। से फॉर एग्जांपल, जैसे कि अभी एग्जांपल दिया था जिसमें हमने twenty percent L R R लिया था, एट्टी परसेंट लोन हो गया था, और ये तो अपने आप में हंड्रेड परसेंट हो ही जाएगा। तो कितना टाइम्स हो जाएगी, तो हम यदि देखें वन को हम यदि ट्वेंटी परसेंट से डिवाइड करेंगे, अब परसेंट होना यानी it means upon में हंड्रेड होना, ये अपॉन में हंड्रेड जो इधर गए तो कितना हो गया, ये हो गया आपका फाइव टाइम्स, यानी तो money multiplier कितना होगा, फाइव टाइम्स होगा, पांच गुना होगी जो टोटल डिपॉजिट होगी वो इनिशियल डिपॉजिट की फाइव टाइम्स होगी, राइट। इसको हम एक दूसरे एग्जाम्पल के थ्रू करते हैं। मान लो हमें पता करना है टोटल डिपॉजिट, हमें क्या पता करना है, टोटल डिपॉजिट हमें पता करना है टोटल डिपॉजिट। और हमें मान लो कि ये इस क्वेश्चन की बात नहीं कर रहा हूं मैं, दूसरा क्वेश्चन मान रहा हूं कि एल आर आर जो है वो पच्चीस परसेंट है। कितना है, पच्चीस परसेंट। इनिशियल जो डिपॉजिट है, इनिशियल डिपॉजिट हमें दे रखी, मान लो कि हमें दे दिया हुआ है टेन थाउजेंड, राइट। तो टोटल डिपॉजिट कितना होगा, टोटल डिपॉजिट कितना होगा ये हमें पता करना है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमें लिखना है one upon L one upon L R R into initial deposit, initial deposit. तो आप देखेंगे कि one upon L R R कितना है, पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस लिख दिया, ये परसेंट है इस वजह से ऊपर क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, इंटू इनिशियल कितना है, टेन थाउजेंड। अब यदि आप इसको सोल्व करेंगे तो आएगा फोर टाइम्स, यानी कि इनिशियल डिपॉजिट यदि टेन थाउजेंड है तो टोटल डिपॉजिट कितना होगा, फोर्टी थाउजेंड होगा। यानी कि जो एल आर आर है वो डिसाइड कर देता है कि मनी कितने गुना मल्टीप्लाई होगी, मनी अपना खुद का कितना गुना टोटल जो इनिशियल डिपॉजिट है उसका कितना गुना टोटल डिपॉजिट बन जाएगा। ये डिसाइड कौन करेगा, ये डिसाइड करेगा L R R, legal reserve requirement, right. तो money multiplier के बारे में यदि क्वेश्चन आता है कि money multiplier क्या है, तो आपको ये सिंपली जो फॉर्मूला लिखना है कि one upon L R R, it say that और it shows that how much will be the total deposit of initial deposit, ठीक। इसके अलावा यदि आपको क्वेश्चन बनता है कि money creation क्या है, तो money creation के लिए आप ऐसे टेबल बना सकते हैं और आप समझा सकते हैं कि money creation क्या है। इसके अलावा आप ये भी समझा सकते हैं कि credit creation क्या है, ठीक। तो I hope कि आपको ये जो money creation वाला कॉन्सेप्ट है ये आपको समझ में आया होगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात भी है कि यार जितना बैंक नोट प्रिंट करती है सिर्फ उतना ही पैसा लोगों के पास नहीं होता है, उससे कई गुना ज़्यादा मनी लोगों के पास होती है, क्योंकि वो डिमांड डिपॉजिट के तौर पर भी उनके पास मनी जो है वो क्रिएट हो जाती है, ठीक। तो I hope कि आपको ये सारी बातें समझ में आई होगी। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अलविदा, have a great day, thank you very much. और हाँ, यदि आपने vidya first चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। Thank you.